भारत अनोखी परंपराओं का देश एक देश जिसकी संस्कृती को समूचे विश्वने माना है उस संस्कृती का सबसे बड़ा हिस्सा हमें आदर से खता है आदर बड़ों का आदर महमानों का यह हमारी संस्कृती ही है जिसकी वज़ा से हम अपने गुजरे हुए कल को आदर से मुस्कृराहट के साथ याद करते हैं इस याद के किसी कुने में दबाएक शब्द हर बार हमें हमारे बच्पन में मिलने वाली खाने की थाली याद दिलाता है जिस थाली में बहुत बड़ा हिस्सा था उस शब्द का जिसने भारतिय बाजार को एक नई शक्ल दी वो शब्द जो आगे चल कर ब्रैंड बना वो ब्रैंड जिसने कई विवादों को जोटा साबित कर हर भारतिय की यादों में जगह बनाई वो ब्रैंड जिसे हम डालडा कहते हैं तो चलिए दोस्तों नारा टीबी की खास रंखला बिजटॉक्स के पहले एपिसोड में हैरिटेज ब्रैंड डालडा के हस्तत में आने से लेकर बाजार का राजा बनने तक और फिर बाजार से गायब होने के सफर को बारीकी से जानेंगे हम जानेंगे किस तरह बनस्वती घी का एक ब्रैंड डालडा उसका ही एक परियाए बन गया हम जानेंगे किस तरह अफ़वाहों ने डालडा को गुमनामी के अंधेरे में धकेल दिया हम जानेंगे किस तरह डालडा आज भी अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहा है लेकिन इन सब से पहले हम इस कहानी की शरुवात करेंगे कहां से आया डालडा शब्द? दोस्तो आज भले ही डालडा शब्द की हमारे दिल में एक अलग छाप है मगर इस शब्द के अस्तित्व में आने की कहानी बड़ी अनूठी है जिसके शुरुवात साल 1930 में होती है उस वक्त तक नीदर लैंड की एक कमपनी डाडा भारत में वनस्पती तेल प्रेडियूस करती और अन्ने देशों को एक्सपोर्ट करती थी इदर भारत के बाजारों में शुद्ध देशी घी के दाम आसमान चू रहे थे एक ऐसे देश में जहां हर महीने बड़े त्यवहार आते हों और मिलने जुलने का रिवाज हो वहां के किचन में खास पकवानों और मिठाईयों में देशी घी का इस्तेमाल आम आदमी का बज़र्ट बेगाड रहा था भारत्य बाजार को देशी घी के विकल्प की तलाश थी ये कमपनियों के लिए बहुत बड़ा मौका था जिसे भुनाने की शरुवाथ की British Company Lieber Brothers ने जिनने अब Unileber और भारत में हिंदوस्तान Unileber Limited के नाम से जाना जाता है ये रोप की Lieber Brothers Company शरुवाथ में हों और परसनल केर प्रड़क्ट बनाती थी बीसवी सदी की शरवाज से ही लीवर ब्रदर्स फूट प्रडक्ट के छेत्र में प्रविश कर चुकी थी यही वजा रही कि उन्होंने भारत में वनस्पती घी के उत्पादन की योजना को जमीन पर उतारा इसका पहला कदम 1931 में हिंदुस्तान वनस्पती मैनुफेक्चरिंग कमपनी की अस्थापना की रूप में पड़ा जबकि दूसरा और बड़ा मजबूत कदम अगले साल 1932 में मुंबई में वनस्पती घी उत्पादन फैक्टरी के साथ जमा लीवर ब्रदर्स ने भारत में वनस्पती घी के लिए निव रख दी थी लेकिन इस कहानी में बड़ा मोर तब आया जब लीवर ब्रदर्स ने भारत में डाड़ा के अधिकार हासल कर लिए मगर अभी एक ट्विस्ट आउर था डाडा को लीवर ब्रदर्स के हाथों बेशते वक्त ये शर्ट रखी गई कि प्रड़क्ट का नाम डाडा ही रहेगा और कभी बदला नहीं जाएगा मगर लीवर ब्रदर्स का मानना था कि उत्पात पर कहीं न कहीं तो मालिक कमपनी का परगाया गया और 1937 में पहली बार डालडा शब्द अस्तित्त में आया क्या अंतर था डालडा के वनस्पत्गी और सुध देसी घी में दोस्तों डाडा को डालडा करने से और वनस्पती तेल को हैड्रो जनरेटेट कर वनस्पती घी बनाने भर से ही लीवर ब्रदर्स को उनके मकसद में काम्याबी नहीं मिलने वाली थी डालडा के सामने असल चुनोती भारतियों के वनस्पती घी पर भरोसे को ले कर थी इस बात पर आज भी भरोसा करना मुश्किल है कि कोई प्रोडक्ट देशी घी की जगह ले सकता है और तब तो समाज आज की तुलना में इतना एडवांस भी नहीं था ऐसे में डाल्ला के भारते बाजार फेल होने की संभावनाएं बढ़ गई मगर लीवर ब्रदर्स हर मानने वाले नहीं थे डाल्ला की मैनुसेक्चरिंग पर काम किया गया उसे दानेदार सुगंधिद और एक अलग स्वादवाला बनाया गया हाला कि अभी डाल्ला देशी घी के मुखाबले में कई गुडों में बीचे था मगर डाल्ला की बहुत सी खूबियों ने उसे मार्कट में बनाय रखा इतना सब होने के बाद डाल्ला के सामने अलग समस्या ये थी कि डाल्ला को घर घर तक कैसे पहुचाया जाए तब डाल्ला के लिए संकट मोचक बनकर लीवर की विग्यापन इजसी लिंटास सामने अई इतिहासका सबसे बड़ा विग्यापन अभियान लिंटास ने डाल्ला की मार्केटिंग के लिए एक ऐसे एड़िटाइजिंग केमपेण की शरुरुद की जिसकी भारतीय बाजार में कोई दूसरी मिसाल नहीं है उस दरवाल लेटांस में डालडा के अड़र्टाइजिंग हैड हर्भी डंकन ने 1949 में भारत का पहला मल्टी मीडिया विग्यापन अभियान तयार किया जिसके अंतरगत सबसे पहले एक शॉट फिल्म मनाई गई जो थियेटरों में इंटरवल के दावरान चलाई गई साथी लागों पैम्पलेट बाटे गए और अखबारों में विग्यापन भी दिये गए मगर ये सभी अड़र्टाइजमेंट समाज के पढ़े लिखे तपके तक ही सीमित थे आम लोगों तक पहुचने के लिए एक अनोखा तरीका अपना आया गया कनस्तर की तरह दिखने वाली गोला कृती वाली बैन हर शहर में घूमने लगी जिसने समाज के हर वर्ग का ध्यान अपनी ओर खीचा इसके अलावा कई स्टॉल लगाये गए जहां ग्रहाकों को डालडा घीचूने, चखने और सुंगने की इजाज़त दी गई दूसरी तरफ डालडा केवल अपने विग्यापन अभियान पर नर्भर नहीं था बाजार के हिसाब से भी डालडा ने खुद को ढालने में कोई कसर नहीं छोड़ी दूकानों पर मिलने वाला डालडा का पीले रंका टिन का डिब्बा ग्रहांकों को बहुत पसंद आया बाकी कमाल डिब्बे पर खजूर के हरे रंके पेड़ वाले लोगों ने कर दिया था लीवर ने अपने डिस्टिब्यूटर नेटवर्ट के जरिए इन टिन के डिब्बों को देश के हर हिस्से में बिजवाया इतना ही नहीं अलग-अलग उभोकताओं को अलग-अलग आकार के पैक दिये गए जैसे बड़े होटल एस्ट्रों के लिए टिन के बड़े और चोकोल डिब्बे यूज किये गए जबकि घरों के लिए टिन वाले छोटे डब्बे और प्लाश्टिक के पीले रंके गोल डिब्बे उपलब्द कराए गए लीवर के इस एतियासिक विग्यापन अभियान का नतीज़ा ये रहा कि सस्ता डालडा आम आदमी के किचन तक पहुँच गया और जल्दी शुद्गी का भरोसे मंद विकल्प बन गया जब लोक साभा में डालडा बना बहस का मुद्दा दोस्तो विग्यापन की समझ रखने वालों की माने तो खरीब तीन सालों तक डालडा का लोकल और इंटरनेशनल लेबल पर फूड आल छेतर में कोई सानी नहीं था आसान लबजों में कहें तो डालडा ने 1903 के दर्शक तक बाजार पर अपनी मोनोपॉली जमा कर रखी थी मगर ये सफर इतना आसान नहीं था जितना दिखाई देता है इस लंबे सफर में डालडा को कई बार आरोब जिलने पड़े उसे कोड तक ले जाया गया बैंड करने की बात होने लगी और हद तो तब हुई जब डालडा लोग सभा में बहस की वज़ा बन गया दरसल हुआ ये था कि 1940 में डालडा के मार्केट में आने के बाद भी भारतिय समाज का एक बड़ा हिस्सा शुद देसी घी के पक्ष में था और डालडा को विलायती घी बता कर जबर्दत विरोध कर रहा था इस विरोध का असर ये हुआ कि उन दिनों शादी ब्या में भोजन करने से पहले लोग पोशने लगे कि रसोई में विलायती घी का परियोग हुआ है या गाई के दूस से बनी देसी घी का डालडा का विरोध इतना बढ़ा कि उस समय के प्रधान मंतरी जबालाल नेरू ने इस मामले में जनमत सर्वेक्षन किया और एक समीती का भी गठन किया लेकिन मिलावड का कोई हल सामने नहीं आया इस बहस ने पचास के दर्शक में इतना तूल पकड़ा कि बात लोग सभा तक पहुच गई ततकाल इंसांसद ठाकुरदास भारगों ने बिल पेश करते वे मांग रखी कि सरकार देश में वरनस्पती घी के उत्पादन और विक्क्री पर कानूनी प्रतिबंद लगाए संसन में बहस छड़ी और कहा गया वरनस्पती घी के 47 कार खाने जहां खरीत 30,000 लोगों को रोज़गार मिला हुआ है इस कानून के बाद वो बिरोज़गार हो जाएंगे हालाक इस लंबी दिल्चस भहस के बावजूत वरनस्पती घी पर प्रतिबंद का प्रस्तावित बिल लोग सभा में पास नहीं हुआ और डाल्डा की खाम्यावी का सिलसला जारी रहा और फिर शुरू हुआ डाल्डा का अंत दोस्तो वैसे तो मार्केट में उतरने से लेकर नब्बे के दशक तक डाल्डा ने कई आरोपों, कई समस्याओं और कई चुनोतियों का करारा जबाब दिया मगर किसी ने सही कहा है सदा वक्त एक समान नहीं रहता है यही हुआ नब्बे के दशक में डाल्डा के साथ दरसल साल 1990 में एक न्यूज एजनसी ने आरोप लगाए कि वनस्पती घीकोवधिक चिकना बनाने के लिए कमपणिये निर्मार के समय उसमें जानवरों की चर्बी मिलाती है ये एक ऐसा आरोप था जिसको नजर अंदाज नहीं किया जा सकता था डाल्डा ने भारती ग्राहों को का भरोसा खोर दिया हलाकि डाल्डा ने वाकसी की धेरों कोशिशे की लेकिन उसमें तक डाल्डा का मुखाबला रिफाइन वनस्पती तेलों से शुरू हो चुका था कई सालों तक नुकसान उठाने के बाद आखर कार वर्स 2003 में हिंदोस्तान यूनी लिवर लिम्टेड ने लगभग 100 करोड रुपे में डाल्डा के दिकार अमेरिकी कमपनी बंज को बेच दिये बंज के लिए फूड आयल के बाजार में डाल्डा वनस्पती घी के यादों के चलते शुरुवात में परिशानिया पेश आई लेकिन 2013 के बाद से डाल्डा रिफाइन डॉयल नई उर्जा और नई मार्केट इस्ट्रेजी के साथ मैदान में उतरा जिसका नतीजा यह है कि डाल्डा का नाम आज भी भारतिय बाजार में जिन्दा है आज भी डाल्डा कुछ आउनलाइन स्टोर्स पर अपने असल रूप में मिलता है और लोग इस्तेमाल भी करते हैं लेकिन एक सच ये भी है कि इसका प्रयोग बस घरीब तपका ही करता है क्योंकि ये अनगी और तेलों के मुखाबले एक लीटर पर करीब 20 रुपे सस्ता है तो दोस्तो ये थी इंडियन हेरिटेज ब्रैंड डाल्डा वनस्पति घी की कहानी आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कुमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई कहानी के साथ तब तक के लिए नमस्कार